अगर आपने मेरे चैनल को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया है तो उसे सब्सक्राइब जरूर कर दें और साथ में दिए हुए बेल नोटिफिकेशन के बटन को भी दबाएं ताकि आपको मेरे आने वाले सभी वीडियोस की नोटिफिकेशन सबसे पहले मिले।
हेलो दोस्तों, कैसे हैं आप? स्वागत है आपका मेरे यूट्यूब चैनल में जिसका नाम है the expert guardian. हम घर पे अक्सर चावल बनाते हैं तो कई बार बच जाते हैं, तो चावल कभी-कभी तो बहुत ज़्यादा ही बच जाते हैं, तो उन चावलों को हम वेस्ट नहीं करेंगे। हम आपको चावलों की एक ऐसी रेसिपी बनाए बताएंगे जो बहुत ही आसान है, वो है चावल के पापड़ की रेसिपी। ये रेसिपी बनानी बहुत ही आसान है, तो चलिए अब हम उसे बनाना स्टार्ट करते हैं।
चावल के पापड़ बनाने के लिए आपको चाहिए होता है एक बड़ा बाउल चावल, नमक, जीरा, लाल मिर्च पाउडर, काली मिर्च पाउडर और तेल। सबसे पहले आप चावलों को किसी कपड़े पर या किसी न्यूज़पेपर पर दो घंटे के लिए इन्हें फैलाकर रख देंगे। आपने ये ध्यान रखना है कि आपने इनको धूप में फैलाकर नहीं रखना है। आप ज़्यादा ही है तो पंखा चलाकर इन्हें दो ढाई घंटे के लिए फैलाकर रख सकते हैं। अब हमारे चावल लगभग सूख गए हैं। अब हम इन्हें ग्राइंडर में पीस लेंगे। हमने चावलों को बहुत ही बारीक पीस लेना है और इनका पेस्ट बना देना है। ऐसे हम सारे चावलों को पीस लेंगे। अब हम इसमें एक से डेढ़ चम्मच डालेंगे जीरा, एक चम्मच के करीब हम इसमें डालेंगे लाल मिर्च, आधा चम्मच इसमें हम डालेंगे काली मिर्च और अपने स्वाद अनुसार हम डालेंगे इसमें नमक। और इसको हम अच्छे से गूंद लेंगे। आटे को हमने इस, इसको अच्छे से मिक्स कर देना है हमने। अब हम एक ट्रे लेंगे जिसके ऊपर हम थोड़ा थोड़ा सा तेल लगा देंगे ताकि जब हम इसके ऊपर पेड़े रखें अपने तो हमारे पेड़े ट्रे के साथ चिपके ना। अब हम अपने हाथों पर अच्छे से तेल लगा लेंगे। अब हम पेड़े बनाएंगे जो कि हमारे पापड़ के साइज के हिसाब से होंगे। पेड़े आप अपनी मर्जी से छोटे या बड़े बना सकते हैं। देखिए हमारे अब पेड़े बनकर तैयार हो गए हैं। अब हमने एक पॉलीथीन लेना है और उसके ऊपर अच्छे से तेल लगा देना है।
हमने अब एक पेड़ा लेना है और उसे पॉलीथीन पे रख के उसके ऊपर दूसरा पॉलीथीन लेना है, जिसके ऊपर भी हमने थोड़ा सा तेल लगाकर और पेड़े के ऊपर रख के धीरे धीरे अपने पेड़े को दबाते रहना है। आपका पापड़ पूरी तरह से ऐसे फैल जाएगा। आपने इसको जितना पतला हो सके उतना पतला बनाना है और ऊपर वाले पॉलीथीन को धीरे से निकाल लेना है। ऐसे करके आपने सारे पापड़ बना लेने हैं और इन्हें चार से पाँच दिन के लिए धूप में सूखने के लिए रख देना है। मैंने पापड़ों को पाँच दिन तक धूप में रखा था, तो देखिए पापड़ मेरे अब बिल्कुल रेडी हो गए हैं तलने के लिए, बिल्कुल सूख चुके हैं ये। अब हम इनको चलो डीप फ्राई करते हैं। तेल गर्म हो चुका है, इसे हम मध्यम आंच पर रखेंगे, ज़्यादा तेज आंच पे तेल को ज़्यादा गर्म नहीं करेंगे। अब हम पापड़ इसमें तलना शुरू करते हैं। देखिए कितने बढ़िया पापड़ हमारे बनके तैयार हो रहे हैं। इस तरह हम अब सारे पापड़ों को तलेंगे और अब पापड़ हमारे तैयार हैं सर्व करने के लिए। इसके ऊपर चाट मसाला डाल के, हल्की सी काली मिर्च या काला नमक डाल के आप इसे सर्व करें, खाने में बहुत मज़ा आता है।
तो फ्रेंड्स, ये था बचे हुए चावलों से पापड़ बनाने का बहुत ही आसान तरीका। घर पे चावल कई बार हमारे बच जाते हैं तो हम इनको ऐसे यूज़ कर सकते हैं। तो ये रेसिपी को आप अपने घर पे ट्राई कीजिएगा। ये आपको रेसिपी कैसी लगी इसको COMMENT बॉक्स में ज़रूर अपनी फीडबैक दीजिए। मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और ज़्यादा से ज़्यादा इसको शेयर कीजिए और इसे LIKE कीजिए। Thanks for watching my video.